Hello friend, data structure and algorithm के कोर्स के प्लेलिस्ट में आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं binary search algorithm के बारे में। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। So let's start video. So friend, अगर बात करें सबसे पहले binary search algorithm को जानने से पहले कि what is searching algorithm, searching algorithm क्या होता है, search क्या होता है। तो search क्या होता है कि किसी भी लिस्ट से किसी भी नंबर को फाइंड आउट करना, यानी ढूंढना, खोजना, तो उसे हम क्या कहते हैं, search ऑपरेशन कहते हैं। और वो किस लोकेशन पे है उसकी पोजीशन को फाइंड करना कि आखिर उस लिस्ट में उसकी पोजीशन क्या है, इस चीज को फाइंड आउट करना हम क्या कहते हैं कि उसको search कहते हैं, किसी चीज को खोजना। अगर कोई लिस्ट दे रखी है, मतलब अगर एक से हंड्रेड तक कोई गिनती है, काउंट नंबर है, या फिर कुछ भी है, कोई नेम है एक से हंड्रेड तक किसी पर्सन, मान लो बहुत सारे आपके कंपनी में एम्प्लॉय हैं, सबके वन से लेके सीरियल नंबर हंड्रेड तक नंबर लिखे। अब हमने कह दिया कि राम को फाइंड आउट करो कि राम इस लिस्ट में कहाँ है, तो उस लिस्ट से राम को फाइंड आउट करना और राम की पोजीशन क्या है, कितने सीरियल नंबर पे है, उस चीज को फाइंड आउट करना ही क्या होता है, Searching होता है। ठीक है, अब Searching ऑपरेशन क्या होता है कि दो तरह का होता है, एक linear search होता है, दूसरा क्या होता है, binary search होता है। तो linear search के बारे में हमने ऑलरेडी पिछली वीडियो में डिस्कस कर रखा है। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि binary search algorithm क्या होता है। अगर अभी तक आपने linear search algorithm के बारे में नहीं जाना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप पिछली वीडियो को जाके देख सकते हैं। सो, अगर आगे हम बात करें कि binary search algorithm क्या होता है, तो binary search algorithm क्या है कि binary search, binary search is a searching algorithm for find the element position in the sorted array. जो देखो binary search algorithm क्या होता है, ये सॉर्टेड एरे पे वर्क करता है कि जो एरे पहले से सॉर्टेड हो, लेकिन linear search algorithm उसके लिए कोई रिक्वायर्ड नहीं है कि हमारा एरे सॉर्टेड है या अनसॉर्टेड है, वो हर जगह वर्क कर सकता है। लेकिन binary search algorithm को लगाने से पहले हमें ये चीज चेक करना है कि जो भी हमारा एरे है वो सॉर्टेड है कि नहीं। ठीक है, तो ये क्या करता है, सॉर्टेड एरे में किसी भी Element के पोजीशन को फाइंड आउट करने का काम करता है। आगे अगर हम बात करें तो जैसे क्या है कि यहां से वन ले, वन से लेके नाइन तक के नंबर्स हैं, तो इनको तीन भागों में हम कैटेगराइज कर देते हैं binary search algorithm में। मिड वाला पार्ट हो जाता है, लोअर पार्ट हो जाता है और हाई वाला पार्ट हो जाता है। मतलब जितने एलिमेंट्स होंगे उससे हम क्या करेंगे, बीच वाला एलिमेंट्स, जिससे अब देखिए यहाँ पे क्या है कि फाइव, फाइव हमारा क्या मिड Element है। अब फाइव से जितने छोटी Element है वो लेफ्ट साइड है और फाइव से जितने भी ग्रेटर Element है वो नाइन इधर राइट साइड में है। ठीक है, अगले अगर स्टेप की बात करें तो इसमें क्या होता है कि in the approach the element is always search in the middle of the partition of an array. तो इसमें क्या होता है कि जो भी Element होता है, हम 20 से स्टार्ट करते हैं खोजना। 20 से क्यों करते हैं कि अगर हमने कोई वैल्यू दे दी, अब हमने मान लो दे दिया कि फाइव फोर को search करना है, फोर को अब हमें search करना है तो सबसे पहले हम मिड वैल्यू से कंपेयर कराएंगे। तो फोर क्या मिड वैल्यू से, जो मिड वैल्यू क्या है फाइव, अब फोर फाइव से छोटा है या बड़ा, छोटा है तो हम लेफ्ट साइड में search करेंगे, अगर बड़ा Element होता रहता है तो हम राइट साइड में search करते हैं। आगे अगर हम बात करें तो binary search can be implemented only on a sorted list of terms. तो हमने आइटम्स तो पहले ही बताया कि जो भी binary search algorithm होता है वो क्या सिर्फ सॉर्टेड लिस्ट पे वर्क करता है। If the element is not sorted already तो we need need to sort them first. सबसे पहले हमें क्या नीड पड़ती है कि उनको सॉर्ट करना पड़ता है अगर Element सॉर्टेड लिस्ट में नहीं होते हैं। तो सॉर्ट करने के लिए बहुत से algorithm होते हैं जिसके बारे में हमने पिछली वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। अगर अभी तक हमने उन वीडियो को नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। सो, तो इसमें क्या होता है, इसके algorithm के बारे में अगर बात करें तो सबसे पहले क्या होता है कि हम यूजर से एक इनपुट लेते हैं, ठीक है। यूजर से इनपुट लेंगे कि उसकी वो इस लिस्ट में कौन से नंबर को फाइंड आउट करना चाहता है। अब मान लो अगर हमारे पास वन से लेकर नाइन तक का कोई एरे है, ठीक है, इसमें Element सॉर्टेड है, ऑलरेडी सॉर्टेड है, ठीक है। अगर यूजर ने हमें सेवन दे दिया कि नहीं सेवन को फाइंड आउट करो कि इस एरे में क्या है, उसका इंडेक्स क्या है। अगर इंडेक्स की बात करें तो जीरो हो जाएगा, वन हो जाएगा, टू हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, फोर फाइव सिक्स सेवन एट, ठीक है, एट हो गया। अब क्या करेंगे कि हम जो भी यूजर हमें वैल्यू देगा उसको हम क्या किससे कंपेयर कराएंगे, मिड वैल्यू से। सबसे पहले मिड वैल्यू से, मिड वैल्यू क्या है फाइव। जब हम फाइव सेवन को फाइव से कंपेयर कराएंगे तो सेवन क्या हमारा ग्रेटर है कि लेस है, तो फाइव से क्या है कि सेवन ग्रेटर देन है, तो ग्रेटर देन अगर होगा तो हम राइट साइड में search करेंगे, अगर छोटा होगा तो हम क्या करेंगे लेफ्ट साइड में नंबर्स को फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। अब आगे देखते हैं इस चीज को एग्जांपल के जरिए ज्यादा समझ में आएगी। तो एग्जांपल की अगर बात करें तो consider the following list of element and element to be search. तो Element हमें क्या search करना है। अब यहाँ पे हमारे पास क्या है कि 10, 12, 20, 32, 50, 55, 65, 80, 89, 99 में हमें क्या करना है, search Element हमारा क्या है 12 को हमें फाइंड आउट करना है कि इस लिस्ट में 12 क्या है। तो सबसे पहले हम देख लें कि ये कितने नंबर का हमारा एरे है। तो सबसे पहले इसमें बात करें तो इंडेक्स 8 है, यानी 9 नंबर्स इसमें है। तो हम क्या करेंगे, इसमें लोअर, मिड और हाई तीन पार्ट में इस एरे को कैटेगराइज कर लेंगे। कैटेगराइज करने के लिए सबसे पहले हमारा क्या हो गया कि एरे ए वाला, अब 50 क्या हो जाएगा, मिड वाला पार्ट हो जाएगा और ये लोअर पार्ट हो जाएगा, और यहाँ पे हमारा ए 99 क्या हो जाएगा, हाई पार्ट हो जाएगा, ठीक है।
अब क्या करेंगे, Searching Element हमारे पास क्या है 12, 12 को हम क्या करेंगे 50 से कंपेयर कराएंगे, क्योंकि जो मिड वैल्यू हमारी है वो 50 है। तो 50 से जब 12 को कंपेयर कराएंगे तो 50 से क्या 12 छोटा है या बड़ा है, ठीक है, तो छोटा है तो हम लेफ्ट साइड में जाएंगे, अगर बड़ा है तो राइट साइड में। अगर मैच वैल्यू मैच कर जाती है तो हम Element फाउंड दिखा देंगे, ठीक है। अगर 50 के बराबर 50 हो जाए तो Element इज फाउंड, हमारा Element मिड में है, मिड में मिल गया, ठीक है। बोथ आर नॉट मैच, तो कह रहा है कि दोनों नहीं मैच कर रहे हैं, तो भाई सिंपल सी बात है यार, 12 और 50 कैसे मैच करेंगे, दोनों में बहुत जमीन और आसमान का फर्क है। तो क्या होगा कि अब हम देखें कि जो 12 है 50 से क्या है, छोटा है, छोटा है तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट साइड में फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो अब 10, 12 और 20, 32 में हम नंबर्स को फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे क्या हो गया कि 10, 12, 20 और 32 हम एक नया एरे क्रिएट कर लेंगे, बाकी ये वाले, इस वाले एरे को हम भूल जाएंगे, ठीक है। आगे क्या होगा कि अब इसमें हम फिर मिड वैल्यू बनाएंगे, ठीक है। मिड वैल्यू क्या होगी, अब यहाँ पे हमने मान लो मिड वैल्यू 12 को बना लिया, हम 20 को भी बना सकते थे। अब यहां से देखो इसको लेफ्ट बनाएंगे, इसको रा, राइट बना देंगे, ठीक है। इसको लोअर वैल्यू बनाएंगे, इसको हाई वैल्यू बनाएंगे। तो अब हम इसको या तो बना सकते थे मिड वैल्यू या तो 12 को, तो हमने यहाँ 12 को मिड वैल्यू बनाया और जब कंपेयर कराया तो mid value is equal to searching element, दोनों इक्वल हो गए। तो क्या कर रहा है कि both are matching, so the result is result जो है हमारा Element इज फाउंड इंडेक्स 0 पे क्या है कि हमारा Element फाइंड आउट हो गया। अगर एक और एग्जांपल की बात करें तो यहाँ पे Searching Element क्या है 18, उसी में, ठीक है। अब जब Searching Element 18 है तो क्या करेंगे, सबसे पहले हमने 50 से कंपेयर कराया, 50 हमारी मिड वैल्यू है, जो 50 से कंपेयर कराया तो क्या हो गया 18 50 से बड़ा है, तो हम क्या करेंगे लेफ्ट वाले एरे को हटा देंगे, बाकी राइट वाले एरे में कंपेयर Element को search करना स्टार्ट कर देंगे। तो यहाँ पे लेफ्ट Element हमने हटा दिए, बाकी राइट में हम अब Element को फाइंड आउट करेंगे। तो अगला स्टेप क्या होगा, अब अगर हमने लेफ्ट में, अब हमने 65 को क्या किया, मिड वैल्यू बनाया था। जब 65 को मिड वैल्यू बनाया तो हमें पता चला कि जो 65 है 80 उससे बड़ा है, 80 बड़ा है तो मतलब राइट साइड में हम जाएंगे, अगर छोटा होता तो हम लेफ्ट साइड। तो अब क्या करेंगे, हम इन दोनों भी Element को भूल जाएंगे और एक नया एरे फिर से क्रिएट कर लेंगे 7 और 8 का, ठीक है। तो 80 और 99 का एक नया Element. अब इसमें हमने 80 को क्या किया कि मिड वैल्यू बना दिया। जब मिड वैल्यू बनाए तो 80 को 80 से हमने कंपेयर कराया तो हमें पता चला कि ये दोनों एक दूसरे से मैच कर रहे हैं, यहाँ पे नॉट मैच नहीं रहेगा, रहेगा बोथ आर मैचिंग. सो रिजल्ट हम दिखा देंगे element is found at index 7 पे, इंडेक्स 7 पे हमारा Element 18 क्या है मिल गया। सो, तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि Binary Search Algorithm किस तरह से वर्क करता है। सो, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching the video, thank you, bye bye guys.